नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं News4Nation. आज फिर से तीन बड़ी खबरों के साथ हम हाजिर हैं। आज दिन भर क्या कुछ चला, bihar में किन खबरों के बारे में लोग जानने को उत्सुक रहे, तो उन्हीं तीन खबरों को हम लेकर के हम हाजिर हुए हैं। तो आज हम चर्चा करेंगे राजद के भीतर जो घमासान है। विधा-, विधान परिषद चुनाव में राजद के कई बागी कैंडिडेट उतरने की तैयारी में जुट गए हैं। मधुबनी से लेकर नवादा और मोतिहारी तक में राजद नेता ही राजद कैंडिडेट को हराने की, की तैयारी में जुटे हैं। दूसरी जो बड़ी खबर है कि Tejashwi Yadav ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जमकर सुनाया है। और तीसरी खबर कि क्या RCP सिंह 1 मार्च से अपना अभियान शुरू करेंगे, राजनीतिक गलियारे में इसकी चर्चा तेज है। तो सबसे पहले खबर हम राजद से जुड़ी हुई करेंगे, जिसमें bihar विधान परिषद की जो 24 सीटों पर चुनाव होने हैं उसको लेकर के राजद ने एक सीट को छोड़कर के बाकी 23 पर, जिसमें एक सीपीआई है, 23 सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान हो गया है। कल 2 सीटों पर प्रदेश के अध्यक्ष ने नाम का ऐलान किया था। इसी के साथ विवाद भी शुरू हो गया है। मधुबनी, मोतिहारी और अब नवादा। नवादा के जिलाध्यक्ष ने जब प्रदेश अध्यक्ष की तरफ से नाम का ऐलान किया गया, उसके बाद उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। वे लंबे समय से राजद के जिलाध्यक्ष थे, लेकिन कहा जाता है कि राज-, राजवल्लभ यादव के वो नज़दीकी थे। इस बार के विधान परिषद चुनाव में राजवल्लभ यादव के भतीजा चुनावी मैदान में उतरने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन राजद नेतृत्व ने उनकी मांग को अनसुनी करके श्रवण कुशवाहा को वहां से उम्मीदवार घोषित कर दिया है। कल जिन दो नामों पर मुहर लगी, जिन दो नामों का ऐलान किया गया, उसमें नवादा से श्रवण कुमार कुशवाहा और समस्तीपुर से रोमा भारती को मैदान में उतारा गया है। अब सिर्फ और सिर्फ पूर्णिया सीट शेष रह गया है, जहां पर उम्मीदवार के नाम का ऐलान होना है। नवादा में जब कल उम्मीदवार के नाम का ऐलान हुआ, उसी के साथ विवाद भी शुरू हो गया है और खुल करके राजद, पहले तो राजद के जो जिला के अध्यक्ष थे उन्होंने इस्तीफा दिया, उसके बाद आज राजवल्लभ यादव, वैसे वे सजायाफ्ता हैं और जेल की सजा काट रहे हैं, लेकिन उनकी पत्नी वहां से विधायक हैं और अब राजवल्लभ यादव के भतीजा ने ऐलान कर दिया है कि वे चुनावी मैदान में उतरेंगे। आज उन्होंने अपने समर्थकों, अपने शुभचिंतकों के साथ बैठक की और बैठक में तय हुआ कि हम चुनाव यानी कि इस, इस विधान परिषद चुनाव में वे उम्मीदवार बनेंगे और जीत कर दिखाएंगे। तो नवादा में शक्ति प्रदर्शन राजवल्लभ यादव के भतीजा की तरफ से की गई है।
उसके बाद हम चर्चा कर लेते हैं मधुबनी की। मधुबनी में भी राजद के पूर्व विधायक गुलाब यादव ने सीधे तौर पर लालू प्रसाद और Tejashwi Yadav की जमकर खरी खोटी सुनाई है। उन्होंने कहा, उन्होंने एक तरह से कहें तो मोर्चा खोल दिया है राजद की तरफ, राजद नेतृत्व के खिलाफ में, और कहा है कि वहां से राजद नेतृत्व ने मेराज आलम को प्रत्याशी घोषित किया है। ऐसे में वे वहां से यानी कि अपनी पत्नी को वे चुनाव लड़ाने का ऐलान किए हैं। गुलाब यादव की पत्नी अंबिका गुलाब यादव निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ेंगी। गुलाब यादव ने इसका ऐलान कर दिया है। गुलाब यादव ने हाल ही में अपनी बेटी को वहां जिला परिषद का अध्यक्ष बनवाया है और अब अपनी पत्नी को वहां से चुनावी मैदान में यानी कि विधान परिषद सीट से प्रत्याशी बनाएंगे। वे निर्दलीय तौर पर वहां से उम्मीदवार होंगी, ऐसा गुलाब यादव ने ऐलान किया है और Tejashwi Yadav और लालू प्रसाद यादव को निशाने पर लिया है। तो नवादा में भी सिर फुटौवल है, मधुबनी में भी वही स्थिति है, जब राजद के पूर्व विधायक और लालू परिवार के नजदीकी माने जाने वाले गुलाब यादव ने सीधे तौर पर अब Tejashwi Yadav और लालू प्रसाद को निशाने पर लिया है और कहा है कि हम हम उम्मीदवार उतारेंगे, यानी कि अपनी पत्नी को वहां से हम चुनावी मैदान में उतारेंगे और राजद कैंडिडेट को शिकस्त देंगे। तो नवादा के बाद मधुबनी की हमने बात कर ली, अब जरा मोतिहारी की बात कर लेते हैं। मोतिहारी में भी राजद नेतृत्व ने बबलू देव को उम्मीदवार बनाया है, लेकिन वहां से एक और राजद के बड़े नेता जो राष्ट्रीय जो प्रदेश के उपाध्यक्ष हैं महेश्वर सिंह, ये पूर्व विधायक हैं, वे भी चुनावी तैयारी कर रहे हैं और उन्होंने भी ऐलान कर दिया है कि वे निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ेंगे। महेश्वर सिंह भी अपने आप को लालू परिवार का करीबी बताते थे। कुछ समय पहले ही वे राजद में शामिल हुए थे। इसके पहले वे आरएलएसपी और जेडीयू से होते हुए अब राजद में शामिल हुए हैं। बताया जाता है कि जो RJD के एक बड़े जो एमएलसी हैं, जो लालू परिवार के काफ़ी करीबी हैं, उनके वे नज़दीकी हैं और इसी के तहत उनकी कोशिश थी कि इस बार मोतिहारी से उन्हें टिकट मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। बबलू देव का नाम का ऐलान राजद नेतृत्व ने किया है, लेकिन वे भी पूरी तैयारी कर रहे हैं, लगातार जनप्रतिनिधियों से मुलाकात कर रहे हैं, उनको अपने पक्ष में करने की कोशिश कर रहे हैं। तो तीन जगहों पर जो राजद के जो नेता हैं वे भी खुल करके विरोध में आ गए हैं और राजद कैंडिडेट को चुनौती देने की कोशिश कर रहे हैं। दावा है कि हम जीतेंगे और राजद का कैंडिडेट हारेगा। तो ये स्थिति है। तीन क्षेत्रों के बारे में हमने विस्तार से बताया कि किस तरीके से नवादा से लेकर मधुबनी तक में राजद कैंडिडेट के खिलाफ उनके ही दल के नेता मोर्चा खोले हुए हैं और ऐलान कर चुके हैं कि हम निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर वहां से चुनावी मैदान में उतरेंगे। मधुबनी की मोतिहारी की भी वही स्थिति है, जब प्रदेश के उपाध्यक्ष महेश्वर सिंह ने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनावी प्रचार, चुनावी जनसंपर्क कर रहे हैं, क्योंकि वे मान रहे हैं कि अगर हम जीतेंगे तो हम राजद को समर्थन देंगे, वे भी अपने आप को अघोषित तौर पर राजद का कैंडिडेट बता रहे हैं। तो ये स्थिति है, यानी कि राजद के भीतर सिर्फ फुटौवल की स्थिति है और इसका खामियाजा कहीं ना कहीं जो कैंडिडेट हैं, जो लालू प्रसाद Tejashwi Yadav के जो कैंडिडेट हैं, उनको उठाना पड़ सकता है। हालांकि यह चुनाव सिलेक्टेड वोटर्स होते हैं, पंचायत प्रतिनिधि वोटर्स होते हैं, आम वोटर्स तो इसमें भाग लेते नहीं हैं। तो ऐसे में कहा जाता है कि इसमें थैली का बोलबाला होता है और जो मोटे थैली वाले होते हैं, जिनके पास अधिक पैसा होता है, वे ही इस चुनाव में जीतते हैं। तो अब देखना होगा क्या कुछ होता है, लेकिन अभी तो राजद के भीतर, राजद के घर में ही सिर्फ फुटौवल की स्थिति है। दूसरी जो खबर की हम बात करेंगे कि Tejashwi Yadav ने आज एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर कई गंभीर सवाल खड़े किए हैं। समाज सुधार यात्रा पर भी उन्होंने तंज कसा है। दरअसल bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक बार फिर से समाज सुधार यात्रा पर निकलने वाले हैं। 22 तारीख से इसकी वे शुरुआत करेंगे। उस पर जब Tejashwi Yadav से पूछा गया कि समाज सुधार यात्रा पर एक बार फिर से मुख्यमंत्री निकलने वाले हैं, तो उन्होंने कहा कि हमसे पूछने से पहले आप पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी से पूछ लीजिए इस समाज सुधार यात्रा के बारे में। दरअसल जीतन राम मांझी लगातार शराबबंदी कानून पर सवाल खड़े करते हैं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उसी शराबबंदी कानून को सफल बनाने के लिए इस यात्रा पर निक, निकलते रहे हैं। पहले भी, यानी कोरोना संकट से पहले भी वे यात्रा पर थे, कई जिलों का उन्होंने भ्रमण किया था, लेकिन कोरोना संकट की वजह से बीच में कुछ समय के लिए उन्होंने यात्रा स्थगित कर दी थी। अब एक बार फिर से शुरू करने वाले हैं। तो इसी पर तंज कसते हुए Tejashwi Yadav ने कहा कि हमसे हम हम क्या इस पर बोलें, उनके जो समर्थक, जो समर्थित पार्टी है, जो उनके सहयोगी पार्टी है जीतन राम मांझी, उन्हीं से पूछ लीजिए कि समाज सुधार यात्रा के बारे में उनका क्या कहना है। इसके अलावा Tejashwi Yadav ने कई अन्य बिंदु पर भी अपनी बात कही। कानून व्यवस्था के नाम पर जिस तरीके से bihar में घटनाएं घट रही हैं, पुलिसिया जुल्म ढाया जा रहा है, उस पर भी उन्होंने कई गंभीर सवाल खड़े किए। Tejashwi Yadav आज राजद प्रदेश कार्यालय में थे, युवा राजद के कार्यक्रम में वे शिरकत करने पहुंचे थे और वहां उन्होंने नीतीश सरकार पर जमकर हमला बोला और कहा कि हर क्षेत्रों में सरकार फिसड्डी है, अगर हम सरकार में होते, यानी कि राजद की सरकार होती, तो कब का जातिगत जनगणना हो गया होता। इसके अलावे जेडीयू के भीतर जो घमासान है, जिस तरीके से ललन सिंह और RCP सिंह के बीच विवाद है, उस पर उन्होंने सीधे तौर पर कुछ बोलने से मना कर दिया और कहा कि यह उनका आंतरिक मामला है। प्रशांत किशोर कल दिल्ली में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात किए थे। इस पर Tejashwi Yadav ने तंज कसा और कहा कि मुख्यमंत्री इधर उधर तो मिलने जाते हैं, इन बा, बाकी लोगों से मिलते हैं, लेकिन जो पीड़ित हैं उन लोगों से भी अगर मिल लिए होते तो ये स्थिति नहीं होती। तो ऐसा Tejashwi Yadav ने नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा। और तीसरी जो बड़ी खबर है वो यह कि क्या RCP सिंह एक मार्च से अभियान पर निकलेंगे, क्या उनका अभियान शुरू होगा? अब राजनीतिक गलियारे में यह चर्चा तेज है। हालांकि जेडीयू के कोई नेता या प्रवक्ता इस मुद्दे पर बोलने से बच रहे हैं। आखिर क्या होगा, क्योंकि कल जिस तरीके से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिल्ली में बाजाबता मीडिया के सामने कहा कि RCP सिंह और जेडीयू और जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के बीच कोई मतभेद नहीं है, इसके बाद उन्होंने यह भी साफ कर दिया कि अभी कोई अभियान यानी कि अभी किसी तरीके का कोई अभियान चलाने की बात नहीं है, कोई सदस्यता अभियान नहीं चलना है। सदस्यता अभियान समय से चलता है। वैसे सदस्यता तो कोई भी ले सकता है, लेकिन जो तीन सालों पर जो सदस्यता अभियान चलाया जाता है वो अभियान में अभी समय है और उस अभियान की शुरुआत हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह करेंगे। मुख्यमंत्री के इस बयान के बाद अब यह चर्चा शुरू हो गई है कि क्या RCP सिंह एक तारीख से यानी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के जन्मदिन एक मार्च से अभियान जो पूरे bihar में चलना है, गांव-गांव तक जेडीयू के नेता और RCP सिंह के नेतृत्व में लोग जाएंगे, तो क्या वो अभियान एक तारीख से शुरू होगा? क्योंकि उन्होंने 11 तारीख को यानी 11 फरवरी को RCP सिंह ने ऐलान किया था कि हम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के जन्मदिन पर हमारे नेतृत्व में जेडीयू के नेता, कार्यकर्ता या फिर जो शुभचिंतक हैं वे गांव-गांव का दौरा करेंगे, लोगों के बीच जाएंगे, हम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के जो विकास के कार्य हुए हैं उनको बताएंगे और अधिक से अधिक लोगों को पार्टी से जोड़ेंगे। हमारा लक्ष्य है कि पिछली दफा दो लाख लोगों को हम नए लोगों को पार्टी से जोड़ा गया था, इस बार वो संख्या चार लाख तक पहुंचे, ऐसा RCP सिंह ने कहा था। हालांकि RCP सिंह के इस बयान के बाद ललन सिंह ने साफ खारिज कर दिया था और कहा था कि वो क्या अभियान चला रहे हैं इसके बारे में हमें कोई अता पता नहीं है, लेकिन जहां तक सदस्यता अभियान की बात है या फिर संगठन मजबूती की बात है तो यह हमारे प्रदेश अध्यक्ष खूब मेहनत करके यह काम कर रहे हैं, इसमें किसी दूसरे की जरूरत नहीं है। यानी कि उन्होंने RCP सिंह के इस मिशन की हवा निकाल दी थी और कहा था कि इस तरीके का कहीं कोई अभी तक कोई कार्यक्रम नहीं बना है। अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस पर मुहर लगा दी है और कहा है कि अभी सदस्यता अभियान या किसी तरीके के अभियान चलाने की बात नहीं है। सदस्यता अभियान चलेगा तो राष्ट्रीय अध्यक्ष उसकी घोषणा करेंगे, अभी उसमें समय है। इसके बाद अब bihar में चर्चा तेज हो गई है कि क्या RCP सिंह ने जो घोषणा की थी कि एक तारीख से यानी कि एक मार्च से हम अभियान पर निकलेंगे, गांव-गांव जाएंगे, घर-घर में जाकर के लोगों के बीच अपनी पैठ बनाएंगे, अपनी पहुंच बनाएंगे। तो क्या अब एक तारीख से इस अभियान की शुरुआत RCP सिंह करेंगे? इसको लेकर के राजनीतिक गलियारे में चर्चा तेज है। हालांकि जेडीयू के कोई नेता अभी इस पर खुल करके कुछ नहीं बोल रहे हैं, क्योंकि जेडीयू नेताओं का मानना है कि यह, यह लड़ाई दो बड़े नेताओं के बीच में है। ऐसे में छोटे नेता इन तमाम मुद्दों पर बोलने से बच रहे हैं। तो ये तीन बड़ी खबरें थी, तीनों के बारे में हमने विस्तार से बताया कि किस तरीके से राजद के भीतर में घमासान है। Tejashwi Yadav ने एक बार फिर से नीतीश कुमार पर हमला बोला है और चर्चा तेज है कि क्या एक तारीख से, एक मार्च से RCP सिंह अभियान की शुरुआत करेंगे। कल फिर से तीन बड़ी खबरों को लेकर के हम हाजिर होंगे। तब तक हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।